आप महेंदर सिंग धोनी को कॉल करेंगे तो 99% चांस है कि वो आपका कॉल नहीं उठाएंगे लेकिन उसके बाद विराट कोली जो धोनी के बारे में कहते हैं वो सुनकर आपको लगेगा कि धोनी कितने बहतर इंसान हैं। पारे लोग टीवी पर जाकर बयान बाजी कर रहे थे एक लोता शक्स मेरी पत्नी के अलावा जो मेरे साथ खड़ा था उस शक्स का नाम है महेंदर सिंग धोनी। धोनी ने दो बार मुझे रीच आउट किया ऐसा विराट कोली कहते हैं और उसके बाद विराट कहते हैं कि धोन बार उस दोस्ती की याद दिलाते हैं और लोगों को ये बताते हैं कि महेंदर सिंग धोनी एक अच्छे क्रिकेटर के साथ साथ एक अच्छे इनसान है और जब हम ये लाइन बोलें तो हमको महेंदर सिंग धोनी का एक इंटर्विव आ रा गया जिसमें महेंदर सिंग धोनी में वो बात नहीं रही और विराट कोहली के सन्यास तक की बात कही जा रही थी जानने वाले जानते थे कि विराट कोहली लडाकू है एक दिन लोटेंगे और जब विराट कोहली लोटे तो वही लोग जो उनकी बुराई कर रहे थे अब विराट कोहली के तारीफ में कसीदे प तो हमें लगा कि आपको बतानी चाहिए बहराल इस वीडियो में हम इसी बात पर चर्चा करेंगे लेकिन उससे पहले नमस्कार स्विकार करिए मिरा नाम प्रशांत्राय है यह वीडियो रोड़ बेज एप के द्वारा प्रयोजुत है रोड़ बेज बिहार के एक ऐसी टेक्स के उस साक्षातकार पर जिसको लेकर तमाम मीडिया हाउसे अब खबरे चला रही है विराट कोली कहते हैं कि देखिए धोनी को आप फोन करिए 99 प्रतिशत चांस है कि धोनी आपका फोन नहीं उठाएंगे क्योंकि धोनी अपना फोन देखते नहीं है और उसके बाद क्या था ये भी आपको हम बता देते हैं धोनी ने विराट कोली को लिख कर भेजा था कि जब कोई बहुत मजबूत आदमी बहुत तेरी से आगे बढ़ रहा होता है उसके बाद उसके जीवर में कोई रुकावट आता है तब लोग उसको हमेशा से मजबूत ही समझते हैं कि किसी को ऐसा नहीं लगता कि उस आदमी से भी पूछना चाहिए कि तुम कैसे हो तुम क्या कर रहे हो तुमारे धिमाग में क्या चल रहा है असलियत यह है कि सब को किसी आदमी को भले मजबूत समझना तो चाहिए लेकिन उनके बुरे वक्त में उनके साथ खड़े रहना चा कि तुम bounce back करोगे तुम बहुत अच्छे form में आओगे और उसके बाद जब विराट form में आ गए तब विराट ने एक इससा सुनाय था सबको और बताया था कि कैसे धोनी उनके साथ उस लम्हे में उस वक्त में खड़े थे जब उनके साथ कोई खड़ा नहीं था सारे लोग इ इस इंटरव्यू को और उनके इस बयान को छाप रहे हैं बता रहे हैं कि कैसे धोनी दोस्तों के लिए हमेशा खड़े होते हैं विराट ने उस इंटरव्यू में एक और बात कही थी उन्होंने कहा था कि जब मैं चौबीस साल का था तब मैं 22 केप्टर मन गया था और धोनी के अंडर था धोनी ने मुझे खेलना भी सिखाया धोनी से मैंने कप्तानी भी सिखी और आप याद करिए जब धोनी ने अपने रिटारिमेंट की घोशना की थी 15 अगस्त को तब विराट कोली ने लिखा था कि मतलब ये कि विराट कोली आज भी महिंदर सिंग धोनी को अपना कप्तान मानते हैं और धोनी और विराट की जो ये साजेदारी है जो ये दोस्ती है वो इतनी शांदार है कि भारत का हर क्रिकेट फैन चाहता है कि सारे प्लियर्स की बीच ऐसे ही केमिस्ट्री देखने को मिले उनका प्यार ऐसे ही बरकरा रहे ताकि भारतिय टीम और इंडियन क्रिकेट आगे बढ़ सके बाकी आप धोनी के बारे में क्या सोचते हैं तो मिले के बताईएगा मेरा नाम प्रशांत राय है बहुत बहुत धनेवाद